नमस्कार, मैं हूं संजय कुमार। महिलाओं की सम्मान अगर भारत में महिला के साथ साथ अगर पुरुष भी करने लगे तो मुझे लगता है कि आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका, आशा जीविका, इन तमाम महिलाओं का भारत में एक अलग विकास हो सकता है। जिस प्रकार की आज हम आपके साथ बात करेंगे कि भारतीय संविधान के तहत महिलाओं को जो आगे बढ़ने का अधिकार मिला हुआ है, उस अधिकार को हमें लगता है कि पुरुष को भी सहयोग करना चाहिए महिलाओं को आगे बढ़ाने में। अगर आज जिस प्रकार से महिला को आगे बढ़ाने के लिए, आगे बढ़ने के लिए या फिर सहयोग की आवश्यकता या फिर अर्थव्यवस्था की आवश्यकता अगर जरूरत है तो हमारे देश की उन तमाम सरकारों को ये सोचना चाहिए, उन्हें आगे बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेना चाहिए कि महिलाओं को आगे बढ़ाने में योगदान देना चाहिए। मैं आपको बताना चाहूंगा कि भारत के एक-एक महिलाएं के बारे में जो जिन्होंने इतिहास रची है। अगर हम बात करें आज के समय में, तो आज जिस प्रकार से महिला आंगनवाड़ी सेविका, सहायिका, आशा जीविका रोड पर धरना प्रदर्शन करती अपनी अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने के लिए सरकार से एक व्यवस्था मांग रही, एक वेतन मांग रही है, और वो भी फ्री में नहीं बल्कि सरकार के लिए 24 घंटे काम करने के लिए तैयार है। अगर हम बात करें महिलाओं को, तो आज हमारे देश की राष्ट्रपति महिला है द्रौपदी द्रौपदी मुर्मू। और उसके बाद ही नहीं, आपको बताना चाहूंगा कि महिला महिला कल्याण विभाग के मंत्री जो है स्मृति ईरानी। अगर ये दोनों और सरकार इनके साथ मिलकर के अगर महिलाओं को सम्मान में अगर वेतन वृद्धि करे, वेतन लागू करे, वेतन मानदेय करे, सरकारी कर्मचारी घोषित करे, तो हमारे देश की जो महिला की स्थिति है वो कम से कम तो सुधार हो सकती है। आप जो समय देखना चाहते हैं, आप जो राज्य देखना चाहते हैं, आप जो देश देखना चाहते हैं, ये तभी संभव है जब आप दोनों मिलकर के काम कर सकते हैं। जहां पर महिला और पुरुष एक साथ एक बराबरी अधिकार के सम्मान में अगर आप काम करना चाहते हैं तो आपको यह समझना होगा कि दोनों का जो है सम्मान मिलना चाहिए। अगर बात किया जाए आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका और जीविका की, तो आप देख लीजिए कितने कम वेतन में जो है काम करती। आज हमारे देश की राष्ट्रपति जो महिला है, अगर जिस प्रकार से सम्मानजनक वेतन अगर आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका, आशा जीविका के अगर लागू हो जाता है तो समझ लीजिए कि समाज के अंदर एक ऐसी दिशा प्रदान करेगी जिसे आप सोच नहीं सकते।
आज अगर आपको समझना पड़ेगा तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि इन 20 सालों के अंतराल में आंगनबाड़ी सेविका सहायिका जिस प्रकार से समाज की महिलाओं को, समाज की बहू बेटियों को, समाज के छोटे छोटे बच्चों को जितना जागरूक किया है, उस हिसाब से ना तो उनको वेतन मिलता है और न ही उनको सम्मान मिलता है। आप अगर देखेंगे भारत में तो हर जगह पर, हर राज्य में चौक चौराहे पर आपको धरना प्रदर्शन करते हुए मिल जाएंगे। आखिर इतने और ऐसी नौबत क्यों आती है हमारे समाज के अंदर? हमारे देश की सरकार ने एक तरफ महिलाओं को उत्थान करने की बात करते हैं, दूसरी तरफ महिलाओं रोड पर जब धरना प्रदर्शन करती हैं तो उसके साथ में बर्बरता की जाती है, उसके ऊपर पानी की बौछारें की जाती है, वाटर कैनन की प्रयोग किया जाता है, पुलिस की लाठी चार्ज कराए जाते हैं। आपको पता होगा कि दिल्ली के जंतर मंतर पर महिला पहलवानों ने धरना प्रदर्शन किया था। वह सरकार के सामने एक बहुत बड़ी चुनौती थी और बीजेपी की एक सांसद के ऊपर आरोप था यौन शोषण का, लेकिन लगातार महिला पहलवानों ने रोड पर उस जंतर मंतर पर लगातार चीखती रही, चिल्लाती रही, लेकिन किसी ने उनको एक नहीं सुना। कारण क्या है? अगर बड़े लेवल पर राजनीतिक अगर सरकार करना चाहती है तो फिर ये महिला और पुरुष में भेदभाव क्यों होता है? इन भेदभाव के अंदर, इन भेदभाव के साथ में कौन पीस रहे हैं? आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका, आशा जीविका, इनके परिवार, इनके बच्चे, इनके साथ साथ इनके समाज। फिर ये बात सरकार को समझ आती क्यों नहीं? आखिर कब समझेंगे? आज अगर हम बात करें नरेंद्र मोदी जी को या नीतीश कुमार की या अन्य सरकार की अगर बात करें तो कहीं ना कहीं महिलाओं के वोट के लिए बहुत सारे राजनीति की जाती है। महिलाएं के व्यवस्था में जो आज सरकार को करना चाहिए वो क्यों नहीं कर रहे हैं? कारण क्या है? समस्या क्या है? ये सरकार समझने की पूर्ण रूप से कोशिश क्यों नहीं कर रहा है? हम किस काल में जी रहे हैं, हम किस शासन के क्षेत्र में जी रहे हैं, ये आपको समझना पड़ेगा। लेकिन दूसरी तरफ हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि अगर अगर व्यवस्था किया जाए सरकार के द्वारा अगर महिलाओं को आगे बढ़ने में, तो मुझे लगता है कि इन समाज को विकसित करने में या विकास करने में देर नहीं लगेगी। अगर समाज की विकास करना है, अगर देश की विकास करना है, तो आपको सिर्फ पुरुष को ही आगे नहीं लेकर के चलना पड़ेगा, पुरुष के साथ साथ आपको महिला को भी आगे लेकर के चलना पड़ेगा, तब जाकर के आप देश की संपूर्ण विकास कहलाने के अधिकार रखते हैं। अगर इसी बीच में अगर आपके क्षमताओं के अनुसार अगर आपके देश की अर्थव्यवस्था अगर डूब रहा है, जहां पर जननी को जो है आगे बढ़ाने में रोका जा रहा है, तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं इस समाज हमारे उन दिशाओं को पकड़ रहा है जिस दिशा की ओर पतन होते हैं। आपको आगे बढ़ाना चाहेंगे कि हम हमारे देश के राष्ट्रपति महिला है, महिला होने के साथ साथ उनको एक और भी जो है काम करना चाहिए। जो महिलाओं के अर्थव्यवस्था या रोजगार की बात हो, कमाने की अगर बात हो, तो उन्हें बढ़ चढ़ करके महिलाओं को सहयोग करना चाहिए। आज आंगनवाड़ी सेविका, सहायिका, आशा जीविका जिस प्रकार से अपने अपने क्षेत्र में वर्क कर रहे हैं, जिस प्रकार से वर्क करके ये बताना चाहती हैं कि समाज और भी अच्छे और भी बेहतर बनाया जा सकता है, इस बातों को अगर समझा जाए, निर्णय अगर लिया जाए, तो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी सफलता मिल सकता है इस भारत की सरकार को। अगर भारत की सरकार अगर ये नहीं सोच रहा है तो मुझे लगता है कि हर जगहों पर धरना प्रदर्शन करने की नौबत होगी ही। आज अगर आंगनबाड़ी सेविका सहायिका अगर इतनी धरना प्रदर्शन करने की नौबत अगर बता रही है, अगर धरना प्रदर्शन कर रही है, तो इनकी मामला को संज्ञान में सरकार क्यों नहीं लेता है? हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा, सरकार ने वेतन की जब घोषणा करता है तो लागू नहीं करता है, लागू करने का एक समय सीमा निर्धारित कर देता है कि ताकि वोट की राजनीतिक में ये दोनों मैच कर जाए। ये वेतन बढ़ाने की जो घोषणा है वो और ये राजनीतिक चुनाव का जो माहौल है, ये, ये दोनों को सटीक बैठ जाने की इंतजार करता है सरकार, और उस इंतजार में पूरी तरीके से जो है महिला को पुरुष को सिर्फ राजनीति के तौर पर यूज किया जाता है। हम आपको मिलते हैं अगले एपिसोड के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।